प्रत्येक वर्ष श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि के दिन रक्षाबंधन पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जाएगा। इस विशेष दिन पर बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधकर ईश्वर से उनके उज्जवल भविष्य की कामना करती हैं। लेकिन इस वर्ष रक्षाबंधन के दिन भद्रा और पंचक का निर्माण हो रहा है। ऐसे में वर्ष 2023 दो दिन राखी का पवित्र त्योहार मनाया जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि भद्रा काल में राखी बांधना वर्जित है। आइए जानते हैं राखी के लिए उचित समय क्या है और किस समय राखी बांधना शुभ रहेगा। रक्षाबंधन 2023 शुभ मुहूर्त श्रावण पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक से शुरू हो जाएगी और 31 अगस्त सुबह शून्य आठ बजकर पैंतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। बता दें कि इस भद्रा सुबह दस बजकर बयालीस मिनट से रात्रि शून्य नौ बजकर शून्य दो मिनट तक रहेगा। ऐसे में रक्षाबंधन भद्राकाल के बाद ही मान्य होता है। इस बात का भी ध्यान रखें कि निशीत काल अर्थात रात्रि 10 बजे से पहले रक्षाबंधन से जुड़े पूजा पाठ को संपन्न कर लें। वहीं 31 अगस्त को सुबह शून्य आठ बजकर पैंतीस मिनट से पूर्व यानी पूर्णिमा तिथि समाप्त होने से पहले बहनें अपने भाई को राखी बांध दें। रक्षाबंधन 2023 शुभ योग पंचांग में बताया गया है कि रक्षाबंधन पर्व धनिष्ठा नक्षत्र में मनाया जाएगा, जो रात्रि दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा, जिसे मांगलिक कार्यों के लिए श्रेष्ठ माना जाता है। मान्यता है कि इस शुभ मुहूर्त में पूजा पाठ करने से साधक को विशेष लाभ प्राप्त होता है। रक्षाबंधन 2023 पूजा विधि। श्रावण पूर्णिमा के दिन पवित्र स्नान का विशेष महत्व है, इसलिए इस दिन प्रातः काल में स्नान ध्यान करें, देव पूजन व पितृ तर्पण कर लें। इसके बाद एक थाली को राखी या रक्षा सूत्र, कुमकुम, अक्षत, मिठाई से सजा लें और भद्रा के बाद भाई की कलाई पर राखी बांधें। राखी बांधते समय येन बधो बलि राजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वा अभिबद्धनामि रक्षे माचल माचल, इस मंत्र का जाप जरूर करें। बता दें कि इस मंत्र को रक्षा मंत्र कहा जाता है। इसके बाद तिलक लगाएं और भगवान से भाई के उज्जवल भविष्य की प्रार्थना करें।